MOVIE की शुरुआत एक bug नाम की लड़की से होती है जो अपने हेल्पर के साथ पुराने मैट्रिक्स सिमुलेशन को देख रही होती है, जिसमें उसे हिस्ट्री रिपीट होते हुए दिख रहा होता है जो पहले trinity के साथ हो चुका होता है, पर वो trinity नहीं रहती है। और जब वो इस बात का पता लगाने के लिए अपने साथी के साथ जब जाती है तो कुछ एजेंट जो उस लड़की के पीछे पड़े रहते हैं वो उसके पीछे भी पड़ जाते हैं, पर वो उनसे पीछा छुड़ा कर जब वहाँ से भागती है तो और भी एजेंट उसके पीछे लगे हुए होते हैं, पर वो उनसे छुप कर एक की शॉप में छुप जाती है। तभी पीछे से morpheus आके उसे ले जाता है किसी दूसरे डोर से और उन दोनों के बातों से ये पता चलता है कि मैट्रिक्स फिर से हिस्ट्री को रिपीट कर रहा है। और वो ये भी सोचने लगते हैं कि neo जो कि the one था वो भी जिंदा है। इस बात को bug कहती है और फिर bug morpheus को कुछ पिल्स दे के उनमें से चुनने के लिए कहती है और जब वो रेड वाला चुनता है तभी वो उसके साथ होके वहां से निकलता है। पर इस बीच कुछ एजेंट से सामना होता है और वो उन सब से बचते हुए भाग रहे होते हैं और एक विंडो से कूद जाते हैं। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और neo को अपने गेमर रूप में काम करते हुए दिखाया जाता है, पर उसे ये पता नहीं होता कि वो अभी भी मैट्रिक्स में है। तभी उसे अपने एक दोस्त जूड के साथ कॉफी पीते हुए दिखाया जाता है, जहां उसकी नजर trinity पे पड़ती है और जब neo trinity को देख रहा होता है तभी जूड उसे कहता है तुमने मेरे लिए जो किया है मैं इसके बदले ये कर सकता हूँ, और trinity से जाके मिलता है। तभी neo उसे जाकर रोकता है तो neo और trinity में बात होती है और वो एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं। तभी trinity का हस्बैंड केड आके उसे वहां से ले जाता है। उसके बाद neo को अपने ऑफिस में बैठे हुए दिखाया जाता है, जहां उसका एक कलीग आके उसे बुलाता है कि बॉस उसे बुला रहा है। और जब neo वहां जाता है तो हमें उसके बॉस में smith देखने को मिलता है जो कि एक दूसरे रूप में होता है। और वो दोनों जब बात कर रहे होते हैं तो उनके पास्ट भी एक दूसरे से मैच खा रहे होते हैं, जहां neo को अपना पास्ट याद कर कुछ होने भी लगता है। उसके बाद उसे अपने थेरेपिस्ट के पास दिखाया जाता है, जहां वो उसे अपने फीलिंग्स के बारे में बताता है, जहां वो थेरेपिस्ट उसे कुछ मेडिसिन भी देता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और neo को वो पिल्स लेते हुए दिखाया जाता है जो ब्लू होता है और यही उसके सोचने का कारण भी बन जाता है। और उसके बाद मीटिंग में neo को दिखाया जाता है और ये सिलसिला कुछ दिन तक चल रहा होता है। तभी जब neo कॉफी पीने आता है और उसकी मुलाकात trinity से फिर होती है और दोनों बात कर रहे होते हैं, जहां उन्हें कुछ कुछ उनके पास्ट के बारे में याद आ रहा होता है और वो उसे फील कर कर बात कर रहे होते हैं। उसके बाद neo के ऑफिस का सीन दिखाया जाता है, जहां वहां के सिक्योरिटी वो प्लेस खाली करा रहे होते हैं किसी बैड के कारण। तभी neo के फोन पे एक मैसेज आता है और वो उस मैसेज को फॉलो कर वॉशरूम में आता है, जहां उसकी मुलाकात morpheus से होती है, पर वो उसे नहीं पहचान पाता है जब तक कि वो उसे अपनी पुरानी बातें शेयर नहीं करता है। पर neo फिर भी कंफ्यूज रहता है तो morpheus उसे वही रेड पिल खाने को देता है, पर वो मना कर कर वहां से जा रहा होता है। तभी वहां सिक्योरिटी आती है और फायरिंग स्टार्ट हो जाती है और morpheus उन सबको मार रहा होता है और neo वहां से जा रहा होता है ये कहते हुए कि ये सब बस मेरे दिमाग में। तभी एक धमाका होता है और वो थोड़ा आगे जाकर गिरता है। उसके बाद morpheus गोली चलाते हुए निकलता है और इतने देर में और भी गार्ड आ जाते हैं और दोनों तरफ से फायरिंग स्टार्ट रहती है। तभी smith को दूसरी तरफ से आते हुए दिखाया जाता है और neo को छुपते हुए दिखाया जाता है और morpheus जहां neo को बचाने में लगा हुआ होता है, तभी smith को वहां पर गन उठाते हुए दिखाया जाता है और उसके बाद वो मिस्टर एंडरसन चिल्ला के neo को गोली मारता है और कहता है मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। और तभी जब neo अपने आप को समझा रहा होता है कि ये सब रियल नहीं है, ये सब मेरे माइंड का खेल है, और smith उसके सर पे जब गोली ताने रहता है वैसे ही सीन शिफ्ट होता है और neo को अपने थेरेपिस्ट यानी साइकियाट्रिस्ट के पास दिखाया जाता है, जहां वो उसे कह रहा होता है तुम ये सब सोच रहे थे और ये सब बस एक हेलुसिनेशन है। उसके बाद neo को ड्रिंक करके इसके बारे में सोचते हुए दिखाया जाता है एक बिल्डिंग के टेरिस पे, और तभी वो डिसाइड करता है कि वो वहां से कूदेगा और या तो वो उड़ेगा या तो वो गिरेगा। तभी जब वो कूदने जा रहा होता है वैसे ही वहां bug आ जाती है और उसे रोक कर उसे यकीन दिलाती है और कहती है अभी तुम्हें किसी पे भरोसा नहीं करना चाहिए। और जब neo को bug पे भरोसा नहीं होता है तो वो अपना टैटू दिखाती है और फिर neo उसके साथ चल देता है। जब वो एक डोर से पोर्ट होके एक चलती ट्रेन में इंटर होता है जहां उन्हें सेक खड़ा मिलता है जो bug का पार्टनर होता है और वो आगे बढ़कर एक दूसरे डोर से होते हुए morpheus के पास पहुंचते हैं, जहां वो neo को वही रेड पिल ऑफर करता है। और तभी बहुत सारे क्वेश्चन neo के माइंड में घूम रहे होते हैं, जैसे अगर ये सब सच में है तो trinity भी जिंदा होगी और मशीनों ने क्यों जिंदा रखा है, और भी दूसरे सवाल वो सोच रहा हो। तभी neo को वहाँ एक मिरर में उसका साइकियाट्रिस्ट दिखता है जो उसे समझा रहा होता है ये रियल नहीं है, तुम मेरा हाथ पकड़ इस तरफ आ जाओ, ये रियल है, और उसे अपनी तरफ खींचने लगता है। वैसे ही bug neo को पकड़ लेती है और morpheus वो मिरर गोली मारकर तोड़ देता है। उसके बाद वहाँ सिक्योरिटी गार्ड भी आ जाते हैं और फायरिंग दोनों तरफ से स्टार्ट होती है। उतने देर में वो सब neo को लेके वहाँ से निकलते हैं वही ट्रेन पे, और सेक के बना एक जगह से निकलते हैं जो एक मिरर से होके जाता है और जब neo उस पार जा रहा होता है उस मिरर के द्वारा तो हमें दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि वो मशीन के पॉड में से जगता है अपने नींद से और चारों तरफ देखता है। इतने में ही एक मशीन आती है और neo को वहां से लेके चली जाती है। इस दौरान trinity भी दिखती है neo को। फिर वो मशीन neo को ला के bug और उसके टीम के हवाले कर देती है। उसके बाद neo का इलाज होते हुए दिखाया जाता है, जहां दूसरी ओर neo के माइंड में morpheus और neo बात कर रहे होते हैं और फिर दोनों को ट्रेनिंग करते हुए दिखाया जाता है जैसा पहले हुआ था, जहां neo पहले morpheus से पीट रहा होता है और फिर अपनी पावर को जगा के एक शॉट मारता है जिससे कि वहां सब उड़ जाता है और तभी neo को होश में आते हुए दिखाया जाता है, जहां bug आती है और दोनों मिलकर बात करते हैं, जहां neo कहता है अगर ये प्लग रियल में है मतलब उन लोगों ने मेरी पूरी जिंदगी ले ली। और जब ओरेकल और दूसरे के बारे में पूछता है तो bug कहती है कि उस वार के बाद नया मैट्रिक्स अपलोड हुआ और उन लोगों ने पर्ज कर दिया। तभी neo कहता है उन लोगों ने शांति का बोला था और पर्ज कर दिया, जहां से ये सब पहले शुरू हुआ था आज फिर वहीं आ गया है। पर वह कहती है उन लोगों ने जैसा बोला था वैसे ही किया, शांति हो गई है। फिर से neo बोलता है क्या पता मैट्रिक्स पहले जैसा है कि और वर्स हो गया है। तभी bug उसे अपने क्रू से मिलवाने के लिए ले जाती है, जहां वो उन सबसे मिलता है और जहां उसे पता चलता है कि अब मशीन भी उसके साथ है और ये सब पॉसिबल हुआ है उसके कारण। तभी उन्हें अपने सेफ प्लेस पे जाते हुए दिखाया जाता है, जहां वो सब उसे आयो बुलाते हैं। पहले जो उनका सेफ प्लेस था जियोन, वो वॉर के दौरान तबाह हो चुका था, उसके कारण उन्हें वहां से शिफ्ट करना पड़ा और एक प्रोटेक्शन लेयर बनानी पड़ी। उसके बाद neo और पूरे टीम को वहां के हेड के पास जाते हुए दिखाया जाता है, जहां neo को पता चलता है कि ये और कोई नहीं nayobi रहती है, पर वो bug से नाराज रहती है क्योंकि उसने नियम के विरुद्ध जाके काम किया होता है और उसे कमांडर पद से हटाने का ऐलान करती है। उसके बाद neo और nayobi को बात करते हुए दिखाया जाता है, जहां nayobi neo को वहां सबसे मिला रही होती है और फिर morpheus के स्टैचू के पास लेके जाती है और कहती है morpheus ने उस वार के बाद एक नई ऊंचाइयां छुई थी। उसके बाद nayobi neo को कैद कर लेती है ये कह के कि अगर तुम बाहर रहे तो trinity के पीछे जरूर जाओगे और वो तुम्हारे सहारे यहाँ तक फिर से आ जाएंगे। और फिर कुछ गार्ड जो neo के फैन भी होते हैं उसे एक रूम में ले जाके बंद कर देते हैं। पर जब neo बाहर बालकोनी में आता है जहां उसे morpheus मिलता है और वो bug के साथ चलने के लिए कह के उसे अपने साथ वहां से bug के शिप पे लेके चला जाता है, जहां nayobi देख रही होती है उन्हें जाते हुए। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और उन्हें trinity को देखते हुए दिखाया जाता है, जहां वो सब डिसाइड करते हैं मैट्रिक्स में जाने के लिए। और फिर bug अपने साथियों के साथ अपने शिप एक साइड में छुपा देती है और फिर neo और bug और उसके क्रू को वहां जाते हुए दिखाया जाता है। पर वहां उनकी मुलाकात smith से होती है, जहां कुछ और दूसरे लोग भी आते हैं और फिर फाइटिंग स्टार्ट हो जाती है, जहां smith और morpheus को लड़ते हुए दिखाया जाता है और दूसरी ओर neo दूसरे लोगों से लड़ रहा होता है और bug कहीं और लड़ रही होती है और उसके क्रू कहीं और। उसके बाद जब smith morpheus को मारकर जब neo से फाइट करने आता है और फिर दोनों लड़ने लगते हैं और लड़ते लड़ते एक दूसरे जगह पहुंच जाते हैं, जहां वो एक दूसरे पे भारी पड़ रहे होते हैं, जहां कभी smith neo पे भारी पड़ रहा होता है, कभी neo smith पे। और जब smith neo को मारने वाला रहता है और कहता है कि तुम trinity से अब कभी नहीं मिल पाओगे और अटैक करने वाला रहता है, तभी neo उसे रोक के एक ब्लो मारता है और उसे दूर फेंक देता है। उसके बाद जब neo वहां से आता है bug के सामने, तो bug और उसके क्रू वहां से निकलने का फैसला करते हैं। तभी neo कहता है उसे trinity से मिलना है। उसके बाद neo को trinity से मिलते हुए दिखाया जाता है, जहां neo उसे कह रहा होता है मेरे पास ज्यादा समय नहीं है, और फिर कहता है मैं जब तुमसे मिला तब मुझे ऐसा हुआ कि मैं एक होप खो चुका था पहले कुछ लाइफ का। और जब उसका हाथ पकड़ता है तो trinity neo से कहती है कि जब वो neo से मिली थी तो उसके बाद वो उसके बारे में सोचने लगी थी और फिर उसे एक सपना आया जहां वो दोनों एक बाइक से जा रहे होते हैं और बहुत सारे पुलिस वाले उनके पीछे आ रहे होते हैं। तभी अचानक से सब बदल जाता है और neo के डॉक्टर द एनालिस्ट को दिखाया जाता है, जो neo को बता रहा होता है कि कैसे उसने neo का यूज किया इस सिस्टम को अपडेट करने के लिए और कैसे उसे वो कंट्रोल कर सकता है। और neo कुछ नहीं कर पा रहा होता है क्योंकि वो टाइम कंट्रोल कर रहा होता है। उसके बाद ये भी बताता है कि उसने neo और trinity को क्यों बचाया और किस लिए इतने दिन तक जिंदा रखा, क्योंकि जब वो दोनों साथ में होते हैं तो एक अजीब तरह की एनर्जी प्रोड्यूस होती है और अपना कंट्रोल दिखाता है और कहता है वापस आ जाओ, और ये भी दिखाता है कि कैसे वो इस मैट्रिक्स को कंट्रोल कर रहा होता है। तभी दूसरी ओर bug और उसके साथी खड़े रहते हैं और पुलिस आ जाती है और trinity neo से कहती है वहां से जाने के लिए। उसके बाद सबको होश में आते हुए दिखाया जाता है, जहां उनके साथी यानी nayobi के लोग उसे nayobi के पास ले जाने के लिए आते हैं और फिर उन्हें nayobi के पास दिखाया जाता है, जहां nayobi bug से बहुत नाराज रहती है और तभी एक मशीन आता है और nayobi को कुछ कहता है और फिर neo को सती के पास दिखाया जाता है, जो पहले वाले मैट्रिक्स में एक बच्ची थी, जहां सती neo को trinity के बारे में बताती है कि वो कहाँ है और ये भी कि neo के बाहर आ जाने से मैट्रिक्स अभी डिस्टेबलाइज।
हो गया है और जहां एनालिस्ट मैट्रिक्स को रीसेट होने से रोक रहा होता है क्योंकि उसे यकीन है कि neo वापस आएगा trinity के चलते, अगर नहीं आया तो trinity को वो मार देगा। ये सब जानने के बाद nayobi को अपने टीम के साथ एक प्लान बनाते हुए दिखाया जाता है जहां वो trinity को वहां से बाहर निकालने का सोच रहे होते हैं सती के मदद से, और फिर उन्हें मैट्रिक्स में वापस जाते हुए दिखाया जाता है जहां वो सब सती के पास रहते हैं और एक मशीन जो उनके साइड रहती है वो ह्यूमन हार्वेस्ट करने वाली मशीन में छेड़छाड़ कर उसे सेट कर देती है और morpheus उन पे चढ़कर आगे बढ़ता है और उन मशीनों की मदद से trinity के करीब पहुंचता है, जहां bug भी दूसरी ओर से आती है morpheus के बनाए रास्ते से जो सती ने हिंट दिए होते हैं। दूसरी ओर neo को ब्रॉडकास्ट के लिए बोला जाता है, जहां एक और trinity को bug और morpheus सती के साथ मिलकर उसे बचा रहे होते हैं उस ह्यूमन पॉट से, और दूसरी ओर neo को बहुत सारे पुलिस वालों के बगल से जाते हुए दिखाया जाता है, जहां वो पहुंचता है एनालिस्ट के पास और कहता है मुझे उससे बात करनी है, मतलब कि trinity से, और कहता है trinity ये चाहेगी तो मैं यहीं रुक जाऊंगा और अगर नहीं तो तुम हमें जाने दोगे। तब एनालिस्ट कहता है मैं ऐसा क्यों करूंगा। तब neo कहता है मैं अभी अपने लोगों से भरे शिप में हूँ और वो मुझे अनप्लग कर देंगे तुमसे पहले ही। तभी कुछ लोग neo के सपोर्ट में अंदर आते हैं और एनालिस्ट मान जाता है। दूसरी ओर bug morpheus के साथ trinity को बाईपास करते हुए दिखाया जाता है, जहां वो वेट करते हैं trinity के डिसीजन का कि वो अनप्लग होना चाहती है कि नहीं, और ये neo के लाइफ के लिए भी जरूरी होता है। उसके बाद trinity को बाइक से आते हुए दिखाया जाता है, जहां वो अंदर आके neo से बात करती है और कहती है मैंने ये अपने सपने में देखा है। उसके बाद trinity का हस्बैंड आके उसे लेके जा रहा होता है, उसके बच्चे भी रहते हैं उसे लेने आए हुए, और उसी दौरान bug के साथ और सबको भी दिखाया जाता है, जहां उन्हें भी पता चलता है कि trinity मना करके जा रही है, पर वैसे ही जब वो neo को पकड़ कर बैठा देते हैं तभी trinity रुक जाती है और उसका हस्बैंड उसे वहां से चलने के लिए कह रहा होता है। तभी वो अचानक से कहती है मुझे इस नाम से मत बुलाओ, मुझे इससे नफरत है, मेरा नाम trinity है। और तभी trinity का हस्बैंड उसे फाइट करने लगता है और trinity भी उसे फाइट करने लगती है और neo का नाम लेके चिल्लाती है, और तभी neo ये सुन एक ब्लो मारता है, पर एनालिस्ट टाइम को रोककर trinity को मारने जाता है। वैसे ही smith वहां आ जाता है और दोनों में फाइट स्टार्ट हो जाता है। तभी चारों तरफ लड़ाई हो रही होती है, जहां trinity लड़ रही होती है और neo बुलेट को रोक रहा होता है, और दूसरी ओर सती bug और morpheus के साथ मिलकर trinity को अनप्लग करने की तैयारी कर रहे होते हैं।
उसके बाद smith को एनालिस्ट को मारते हुए दिखाया जाता है और वो कह रहा होता है मार दो उसे। उसके बाद रियल वर्ल्ड में रोबोट आते हैं trinity को मारने के लिए, पर वहाँ कोई नहीं होता है। उसके बाद neo और trinity को मिलते हुए दिखाया जाता है, जहाँ दूसरी ओर वहाँ के गार्ड उन्हें मिलने से रोक रहे होते हैं और जब वो मिलते हैं तो वैसे ही एक एनर्जी प्रोड्यूस होती है और सब दूर जाके गिर जाते हैं। उसके बाद जब एनालिस्ट सब रीसेट करने वाला होता ही है, वैसे ही smith उसे गोली मारकर खत्म कर देता है और तभी neo के साथी वहीं आके smith पे गन तान खड़े हो जाते हैं और हमें क्या पता चलता है कि neo और smith का एनालिस्ट को मारने का अलायंस भी फॉर्म हुआ था, जो इसी काम के साथ अब खत्म हो गया है। तभी शेख सबको सावधान करता है और वहां से निकलने के लिए कहता है और जब वो बाहर आते हैं तो देखते हैं कि बहुत सारे लोग उनकी ओर बढ़ रहे होते हैं और तभी सब अलग-अलग हो जाते हैं। जहां neo trinity के साथ बाइक से जाती है, वैसे ही दूसरी ओर रियल वर्ल्ड में bug को trinity के साथ आते हुए दिखाया जाता है अपने शिप पर, जहां वो उसे एक मशीन पे लेटा देते हैं और फिर neo को दिखाया जाता है वो लोगों से बचकर आगे बढ़ रहा होता है, जहां जो लोग रहते हैं वो मैट्रिक्स में बॉट की तरह रहते हैं, वो एक बम के रूप में काम कर रहे होते हैं और कूद रहे होते हैं हर एक बिल्डिंग से। जैसे जैसे neo और trinity आगे बढ़ रहे होते हैं तभी कुछ हेलीकॉप्टर के हमले में वो घायल हो जाते हैं और एक बिल्डिंग में एंट्री लेते हैं और तभी गार्ड वहां आके फायरिंग स्टार्ट कर देते हैं, जहां neo उन्हें रोकता है अपनी पावर से और लिफ्ट खुलने पर trinity के साथ ऊपर चला जाता है। पर वैसे ही हेलीकॉप्टर आके उन पर फायरिंग करने लगता है जब वो बिल्डिंग के ऊपर पहुंचते हैं और उन्हें बचते हुए दिखाया जाता है। और जब एक हेलीकॉप्टर मिसाइल फायर करता है वैसे ही neo उसे मोड़कर दूसरे हेलीकॉप्टर की तरफ कर देता है, जहां वो हेलीकॉप्टर मिसाइल लगने के बाद उसी बिल्डिंग के ऊपर गिरता है और गिरने के कारण जो धमाका होता है उससे वो दूर जा गिरते हैं। और फिर उन्हें कुछ देर बाद जब होश आता है तो neo डिसाइड करता है या तो वो उड़ेंगे या तो वो मरेंगे। और एक किस करके जब वो दौड़ के बिल्डिंग से कूदते हैं तो हमें पता चलता है कि neo नहीं उड़ पा रहा होता है पर trinity उड़ रही होती है। ये सब रियल वर्ल्ड में उनके साथी भी देख रहे होते हैं। उसके बाद trinity neo को लेके उड़ जाती है और फिर उन्हें अनप्लग होते हुए दिखाया जाता है रियल वर्ल्ड में और वो बात करते हैं। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और neo trinity को एनालिस्ट के घर पे दिखाया जाता है, जहां trinity उसे बार बार मार कर जिंदा करके फिर से मारती है और neo खड़ा रहता है। उसके बाद वो कुछ सवाल उससे पूछते हैं, तुमने फेल सेफ यूज किया था। तब वो कहता है हाँ, पर बिना तुम्हारे सोर्स कोड के ये इम्पॉसिबल था। तो trinity कहती है तो सिस्टम ने तुम्हें पर्ज क्यों नहीं किया? तब वो कहता है मैं सिस्टम को जानता हूँ और ह्यूमन बीइंग को भी, और कहता है अब तुम क्या करोगे, यहाँ जो चाहो वो कर सकते हो, आसमान को रेनबो कलर से पेंट भी कर सकते हो, पर एक बात जान लो, लास्ट में तुम लोगों को उसी पॉड में जाना होगा क्योंकि शिपलर को फ्रीडम और एम्पावरमेंट नहीं पसंद है, उन्हें कंट्रोल होना ही पसंद है। और तभी दोनों हंसते हैं और अपने ग्लास पहनते हैं और यही MOVIE का द एंड हो जाता है।